हाय फ्रेंड्स, कैसे आप? इस वीडियो में बात करेंगे S T R versus S I X Dream eleven stats plus info यानी कि एडिलेड स्ट्राइकर्स और सिडनी सिक्सर्स के होने वाले मैच के बारे में। ये बिग बैश का मैच नंबर टू है इस साल का, यानी कि कल आपको एक मैच होता दिखा था, ये मैच नंबर टू रहेगा और एडिलेड ओवल के ग्राउंड में ये मैच खेला जाएगा। दोस्तों इस मैच के जो भी अपडेट आएंगे मैं आपको वो टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। फॉर एग्जांपल कई बार अपडेट इंपॉर्टेंट इतना ज़्यादा हो जाता है, लाइनअप में चेंज हो जाता है। इस मैच में बड़े players Alex Carey, Travis Head ये प्लेयर मिस करने वाले, क्रिस जॉर्डन ये मैच नहीं खेलेंगे। कुछ भी लाइनअप में हमें ऐसा प्लेयर मिल जाए जो कि गेम चेंजर साबित हो जाता है, वो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा वीडियो में भी। लेकिन कई बार लाइनअप में और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आ जाती है, सो वो मैं आपको टेलीग्राम पे ही दे पाऊंगा टॉस से जस्ट पहले, और एक्यूरेट पिच रिपोर्ट भी आपको तब मिल जाएगी। अभी हम स्टडी करेंगे कि पिच कैसी होनी चाहिए और कैसी होगी एग्जैक्टली, वो मैं आपको कल टेलीग्राम में बताने की इन्फॉर्मेशन दूंगा। सो प्लीज़ आप हमारे जो टेलीग्राम में है जुड़ जाए, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वेन्यू की बात करूं तो एडिलेड ओवल का जो ग्राउंड है एक न्यूट्रल स्कोरिंग ग्राउंड है। यहाँ जनरली तो हाई रन्स बनते हैं, हल्का सा स्पिन भी गेम में रहता है, लेकिन ओवरऑल मैं इसको न्यूट्रल मानूंगा। वर्ल्ड कप में अभी बहुत आपको इसके रंग देखने को मिले अलग अलग, लेकिन एक चीज़ मैं बता देता हूँ, भारत के अनुसार जो वक्त है, क्योंकि हम भारतीय हैं, मैं सिर्फ यही बात करूँगा, वर्ल्ड कप के मैच जो साढ़े नौ होते थे और जो वन थर्टी होते थे, ये ऑस्ट्रेलिया में नाइट गेम बन जाता है लगभग, ठीक है, सेकेंड हाफ में, और ये जो है ये डे गेम ही रहता है। इस वाले मैच में जो साढ़े नौ रहता था बॉलर्स को ज़्यादा सपोर्ट था, लेकिन जो नीचे वाला मैच था उसमें बैट्समैन को, और ये मैच भी भारत के अनुसार वन थर्टी वन फोर्टी के टाइम के अराउंड ही स्टार्ट होगा, तो उस टाइम पे मैं मानता हूँ कि बल्लेबाजों को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट रहना चाहिए। इस वर्ल्ड कप में आप मैच देख सकते हो, ये मैच डे गेम था, आप देख सकते हो रन्स नहीं बने थे, रात वाले मैच में रन्स बन गए थे जो डे नाइट था। Then again ये वाले मैच में रन्स बन गए थे, ये वाले मैच में भी रन्स बन गए थे, लेकिन स्पिन इस गेम में बड़ा फैक्टर रहा था। चाहे विकेटें आपको चार ही दिखेंगी, गेंद टर्न हुआ था। इसमें भी देखो छः स्पिन को विकेट गई थी। ओवरऑल एवरेज स्कोरिंग ही गई है। इंग्लैंड ने एक मैच में यहाँ इंडिया के सामने बहुत ईजी चेस कर दिया था, वही बात डे नाइट में थोड़ा सा बल्लेबाजी आसान, और ये तो देखो सेकंड इनिंग्स तो नाइट की तरफ ही बढ़ेगी ना डे से, तो रन्स आपको सेकंड हाफ में देखने को मिल जाएंगे। विकेट्स अट्ठासी के बदले साठ फास्ट को, इक्कीस स्पिन को और सात रन आउट। कहीं ना कहीं everybody is in the game, let's just focus on the best players available. और जो हम बात करेंगे अब सिडनी सिक्सर्स से, सिडनी सिक्सर्स का एक खिलाड़ी डैनियल ह्यूज आ रहा है तगड़ी फॉर्म में। पिछले पांच वनडे मैचेस में O D D domestic matches New South Wales से जो खेले इन्होंने तैंतालीस डैनियल ह्यूज, एक सौ एक, एक सौ उनतीस, ज़ीरो और एक सौ सत्रह। इस लीग को आप जिसे भारत में विजय हजारे ट्रॉफी देखते हो, स्टेट वर्सेस स्टेट मैचेस, वैसे ही देख सकते हो। तो भाई ये तगड़ी फॉर्म में आ रहे हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में ये अगर ओपनिंग पे आते हैं तो बेस्ट करते हैं, वन डाउन पे आते हैं तो ठीक करते हैं, उसके नीचे इनका काम खराब हो जाता है क्योंकि टेक्निकली साउंड प्लेयर है, बहुत बड़े अटैकिंग प्लेयर नहीं है, ठीक है। तो आप इनसे कुछ फोर्टी बॉल सेवेंटी टाइप इनिंग्स की बजाय फोर्टी बॉल फिफ्टी फाइव टाइप इनिंग्स ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इनके पास इतने अच्छे बल्लेबाज हैं कि इनकी टीम में किसको बाहर करेंगे कहना मुश्किल है।
फॉर एग्जाम्पल स्टीव स्मिथ तो चलो अभी अवेलेबल नहीं है, ऑस्ट्रेलिया का टेस्ट मैच है, आपको पता है वहाँ पे बिजी रहेंगे, ठीक है। बाकी इसमें क्रिस जॉर्डन अभी अवेलेबल नहीं है तो उनको भी हटा देता हूँ, या इस वीक के एंड में आ जाएंगे, लगभग दो एक मैच शायद और मिस करेंगे, उसका नेक्स्ट सिडनी का खेलना चाहिए, ठीक है। देन यहाँ पे I don't think Mickey Edwards भी अभी हैं, बाकी के प्लेयर्स आपको स्क्वाड में दिख रहे हैं, एंड जैक एडवर्ड्स का भी मैं श्योर नहीं हूँ। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो आपको अब स्क्वाड में दिख रहे हैं। अब इसमें कौन हमारे लिए गेम चेंजर हो सकते हैं? इसमें गेम चेंजर मुझे दिख रहे हैं सबसे नीचे इजराउल्ला नवीद, अफगानिस्तान के लेग स्पिनर, ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे, बढ़िया स्पिन बॉलर है, विकेट टेकर हैं। इसके अलावा जो मुझे एक ऑप्शन दिख रही है, ठीक है, स्टीवन ओकीफ, हर साल आते हैं, पहले ही मैच में दो दो तीन तीन विकेट निकाल के जाते हैं। आई थिंक लास्ट ईयर का बिग बैश का पहला मैच उठा दो, तीन से चार विकेट इनके नाम थी। मैंने तब भी गेम चेंजर इनको नेम किया था, सेम रीजन से आज भी नेम कर रहा हूँ। नेथन लॉयन भी दोस्तों अभी अवेलेबल नहीं है, एशेज वगैरह में, एशेज कह रहा हूँ माफ़ करना, टेस्ट मैचेस में बिजी हैं तो वहाँ खेलेंगे। जैक्सन बर्ड है राइट आर्म फास्ट, और हेडन कर बहुत अच्छे बॉलर हैं और रन्स भी करते हैं। एक बार तो ये सेमीफाइनल था या मतलब कुछ लीग मैच नहीं था, क्वार्टर फाइनल सेमीफाइनल ये सब तो मैचेस रहते नहीं, एलिमिनेटर वगैरह रहते हैं इसमें, तो वैसा कोई मैच था जस्ट फाइनल को क्वालिफाई करने के लिए, तो वहाँ पे हेडन कर ने ओपनिंग पे आके नब्बे रन मार दिए थे, तो ये रन्स भी कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे ये ओपनिंग नहीं करेंगे। ओपनर्स इनके पास ऑलरेडी हैं जोश फिलिपे और जेम्स विंस। मे बी सेकेंड हाफ में शायद आपको ओपनिंग करते दिखें इस टूर्नामेंट के, जब जेम्स विंस रवाना हो जाएंगे I L T twenty यानी जो यू ए ई की टी ट्वेंटी लीग है वहाँ खेलने, तब शायद हेडन कर ओपनिंग करे या डैन ह्यूज, वो डिपेंड करेगा इनके मैनेजमेंट के ऊपर। कर्टिस पैटरसन है लेफ्ट हैंड बैट्समैन और डैन ह्यूज एक ऑप्शन है, दोनों ही अच्छे हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कर्टिस पैटरसन का लास्ट ईयर का परफॉर्मेंस देखते हुए शायद पहले उनको स्टार्ट मिले। ये भी हो सकता है कि जॉर्डन सिल्क को बाहर रखें और इन दोनों को खिला लें। मोइजेस हेनरिकीज है, Jordan Silk one of the best fielders Big Bash में, ठीक है। डैन क्रिश्चियन है, हेडन कर हैं, Sean Abbott, Ben Dwarshuis, Steven O'Keefe, Naveed. Allround team इनकी बढ़िया है, इनके पास दो अच्छे पेस, तीन ही अच्छे पेस विकल्प है, दो अच्छे स्पिन विकल्प है, सपोर्ट में डैनियल क्रिश्चियन भी है, ठीक है। अब सिडनी सिक्सर्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, इसमें लेजेंडरी अगर आप प्लेयर्स देखोगे जो बहुत टी ट्वेंटी खेले, Dan Christian three ninety three matches, two seventy six wickets, पाँच हज़ार से ऊपर रन है। लेकिन अगर आपको नॉर्मली बताऊँ किसी का स्टैट अगर आपको रीड करना है, वो रन पे आप कैसे रीड करोगे? Dan Hughes ninety four match, eighty nine innings, दो हज़ार रन, सत्ताईस एवरेज, तेरह शतक, तेरह अर्धशतक, ठीक है। ऐसे ही आप किसी भी प्लेयर का रीड कर सकते हो। जब आप रीड करोगे आपको रियलाइज होगा जॉश फिलिपे काफ़ी अच्छा कर रहे हैं रिसेंट टाइम में, ठीक है। जेम्स विंस का तो रिकॉर्ड अनमैचेबल है, एवरेज भी हाईएस्ट है और यहाँ पे सेंचुरीज भी कर रखी हैं, हाफ सेंचुरीज भी। मोइजेस हेनरिकीज का रिकॉर्ड अच्छा है, बॉलिंग अब थोड़ी कम करते हैं लेकिन प्लेयर अच्छे हैं। मैं आपको बता दूं मोइजेस हेनरिकीज ने पिछले कुछ डोमेस्टिक मैचेस में बॉलिंग करी है, सो ये डैन क्रिश्चियन के साथ एक विकल्प बन जाते हैं सिडनी सिक्सर्स के लिए, ठीक है। ये लास्ट ईयर के इनके आप स्टैट्स देख रहे हो, मोइजेस हेनरिकीज इनके सबसे अच्छे बल्लेबाज रहे थे, सोलह मैच में चार सौ चालीस रन थे, जॉश फिलिप के चार सौ उनतीस थे, पैटरसन के थ्री नाइन्टी वन, I think ये पर्थ में खेले थे if I am right, but scoring आई थी। डैन ह्यूज दो सौ डैन क्रिश्चियन दो सौ चौंसठ, नीचे खेलते हैं, फिनिशिंग करते हैं। हेडन कर की एक ही सॉलिड इनिंग्स आई थी जिसमें नब्बे रन थे, बाकी मैचेस में तो कहीं में तो इनको बल्लेबाजी भी नहीं मिली थी। विंस फोर्टीन वन फोर्टी नाइन प्लेयर बहुत बढ़िया, लास्ट टूर्नामेंट में थोड़ा खराब खेले थे, उससे पिछले टूर्नामेंट में दो साल से सिडनी सिक्सर से खेल रहे हैं, वहाँ बहुत बढ़िया खेले थे। जॉर्डन सिल्क एक सौ चौंतीस, सोन अबॉट एक सौ सत्रह, एडवर्ड्स एक सौ दस, ड्वार्शियस छियानवे, नाइन्टी सिक्स, ठीक है। विकेट्स में हेडन कर सत्रह मैच पच्चीस विकेट है। अगेन हेडन कर क्यों इंपॉर्टेंट है आपको दिख रहा है। सोन अबॉट चौदह में उन्नीस, ड्वार्शियस चौदह में सत्रह, स्टीव ओकीफ ग्यारह में पंद्रह, क्रिश्चियन सत्रह में सात, बाकी जैक्सन बर्ड छः मैच चार, बाकियों के जो मैचेस है इसमें ये प्लेयर्स अभी अवेलेबल नहीं है। टॉन मर्फी ज़रूर है, मोइज़ की ज़रूर हैं, तो उन पर देख सकते हो। एडिलेड की बात करूँ, इनके भी कुछ जाने माने खिलाड़ी जैसे एलेक्स कैरी अभी अवेलेबल नहीं है, हैरी नियल्सन उनकी जगह विकेट कीपिंग करेंगे, रियान गिब्सन फिनिशर इनके अभी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। एडम होजे इंग्लैंड के आ गए हैं खेलने, हेनरी हंट है, टॉम केली है, ट्रेविस हेड अभी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। मैथ्यू शॉर्ट है, बेन मनेंटी, राशिद खान है, Peter Siddle, Wes Agar, Cameron Boyce, Jordan Buckingham upcoming bowler और हैरी कॉनवे। इसमें जो मुझे लाइनअप दिख रही है लगभग दोस्तों ऐसी लाइनअप दिख रही है। हैरी कॉनवे का भी इंजरी कंसर्न है तो I am not so sure खेलेंगे कि नहीं, बट ये लाइनअप मुझे अभी दोस्तों लग रही है एडिलेड स्ट्राइकर्स की। ओपनिंग इनके होगी जैक वेदरल्ड और Matthew Short, tried and tested इनका प्लेयर है, अच्छा प्लेयर है। क्रिस लिन नंबर थ्री पे, इनके कोच जेसन गिलेस्पी ने ऑलरेडी बोल दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि लिन को हम नंबर थ्री पे खिलाने का सोच रहे हैं। एडम होजे, जिसको नहीं पता, इंग्लिश टी ट्वेंटी लीग में काफ़ी अच्छा खेले, अभी यूएई टी टेन लीग में भी गए थे, वहाँ उतना इनको मौका नहीं मिला, बट ये टिकाऊ प्लेयर है, विकेट इजीली नहीं देते, रोटेशन बहुत अच्छी है, डबल सिंगल बहुत बढ़िया लेते हैं। अब सामने इनके जो मिडल में स्पिन है उसको काउंटर करने का काम इनको दिया जाएगा। कॉलिन डी ग्रैंडहोम नाम बोलता है, बड़े फिनिशर हैं, साथ में आपको रन्स भी देते हैं और मीडियम पेस की गेंदबाजी भी। Harry Nielsen, Rashid Khan, Ben Manenti, भाई ये बंदा ना अभी बहुत तगड़ा खेल के आ रहा है और रन्स भी करके आ रहा है। लास्ट ईयर तक आपको ध्यान होगा ये bbl में बॉलिंग सेक्शन में होता था, इस बार उठा के ऑलराउंडर में डाल दिया क्योंकि भैया थोड़े रन भी करके आ रहे हैं डोमेस्टिक में। कैमरन बॉयस है एक बहुत बढ़िया लेग स्पिनर, अगर टीम चाहे तो सीधा इनको खिला सकती है कैमरन बॉयस को। ऑलरेडी क्योंकि राशिद एक लेग स्पिनर थे तो मैंने अभी थोड़ा सा यहाँ डाउट जताया है कि बेन मनेंटी और बॉयस में क्या मिलेगा आपको। वैसे बेन मनेंटी थोड़ा बल्लेबाजी में भी डेप्थ देते हैं। हेनरी थॉर्नटन, पीटर सिडल और वेस आगर बढ़िया फास्ट बॉलिंग विकल्प अवेलेबल हैं टीम में। एडिलेड स्ट्राइकर्स के भी फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख सकते हो जिस प्रकार से हमने देखे थे सिडनी सिक्सर के। मान लो कि आप यहाँ पे देखना चाहते हो Matthew Short, nine fifty three matches में fifty innings, nine fifty one run, बीस की एवरेज, ग्यारह विकेट। पीयूष भाई कुछ खास स्टैट्स नहीं है दोस्तों, इसमें से मेजोरिटी जो इनका काम था लास्ट सीजन का है, ठीक है, जहां ये बहुत बढ़िया खेले। अच्छा पीयूष भाई, फिर तो लास्ट सीजन के स्टैट्स आपने लिखे हुए हैं, दिखा दो, ठीक है। आप यहाँ पे सबके स्टैट्स रीड कर सकते हो, मैं आपको लास्ट ईयर के दिखाता हूँ। मैथ्यू शॉर्ट ने इनके करियर के आधे रन ही लास्ट सीजन में मारे हैं, सोलह मैच चार सौ तिरानवे, बत्तीस की एवरेज, तीन अर्धशतक। और मैथ्यू शॉर्ट ने वही नहीं, सोलह मैच में आठ विकेट भी निकाले हैं। सो ऑलमोस्ट दो मैच में एक विकेट, कभी कभी अगर आप देखो दो मैच में एक विकेट आ रहा है, थोड़े से रन आ रहे हैं, काम बन जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे टॉम कैली पंद्रह मैच दो सौ चौदह रन, ये भी खेलने के पूरे दावेदार रखते हैं, लेकिन अभी टीम में थोड़ा सा डाउट है। टॉम कैली, बेन मनेंटी, इनमें से कोई एक खेल सकता है, ठीक है। वेदरल्ड चौदह मैच दो सौ तेरह, नियलसन चौदह मैच एक सौ इकतीस, हेनरी हंट छः मैच एक सौ दो, एलेक्स कैरी अभी अवेलेबल नहीं है, ऑल्दो इनके one of the good players में है। यहाँ राशिद है ग्यारह मैच फिफ्टी वन, ट्रेविस हेड भी अभी अवेलेबल नहीं है, रियान गिब्सन दो मैच आठ अभी अवेलेबल नहीं है। विकेट्स के मामले में पीटर सिडल, इनकी ना बॉलिंग बहुत चमकी थी लास्ट ईयर। पीटर सिडल सत्रह मैच तीस, राशिद ग्यारह मैच बीस, थॉन्टन सात मैच तेरह, बॉयज चार मैच दस, मैचेस कम मिले थे इनको, लेकिन इस टीम में आ गए हैं। अब एडिलेड में देखते हैं कितना मौका मिलता है। हैरी हैरी कॉनवे है ये, हेनरी कॉनवे नहीं है, ठीक है, नौ मैच नौ, वैसागर सात मैच आठ, शॉर्ट सोलह मैच आठ और बेन मनेंटी एक मैच एक, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे ना, इनकी बॉलिंग स्ट्रेंथ है, ना कि इनकी बल्लेबाजी, ठीक है। अभी हम मैचअप्स देखते हैं दोस्तों। अगर आप देखोगे मैचअप्स तो उसमें आपको क्रिस लिन का नाम मिलेगा। उनको तंगी जो हुई है मेजरली जॉर्डन से हुई, बट जॉर्डन भैया तो अवेलेबल है नहीं, है ना, तो नाम हटा देते हैं। बच्चे इनको तंग करने वाले स्टीव ओकीफ, क्योंकि उनकी इकोनॉमी देखो लिन की, आ, मतलब स्ट्राइक रेट देखो लिन का, कुछ खास नहीं है स्टीवन ओकीफ के आगे। डोवार्शियस के आगे एक बार आउट हुए हैं, हेडन कर पे दो बार आठ गेंद में, और अबॉट को भाई रन बहुत पेले हैं लेकिन दो बार आउट हुए हैं। बेसिकली जो मुझे सबसे बड़े पॉइंट दिखे हेडन कर और स्टीव ओकीफ है। सॉन अबॉट भी इनको चकमा देने में कामयाब हुए, लेकिन लिन ने इनको रन मारे हैं तेजी से। मैथ्यू शॉर्ट दो बार सॉन अबॉट पे, दो बार स्टीव ओकीफ पे। अरे स्टीव ओकीफ का नाम तो ऑलरेडी आने लगा हमारे गेम चेंजर का, साथ में सॉन अबॉट का भी आ रहा है। अब जेक वेदरेल्ड को देखो, ये डोवार्शियस पे, क्रिश्चियन पे, सॉन अबॉट पे, स्टीव ओकीफ पे, इन्होंने अभी भी एक एक बार किया है, ठीक है। रियान गिब्सन का मतलब नहीं है, I don't think squad में है। एडम होजे हैं, हेनरी हंट हैं, एक बार डोवार्शियस पे आउट, टॉम कैली एक बार सोन अबॉट पे आउट, कॉलिन डी ग्रैंडहोम नॉर्मल और हैरी नियलसन क्रिश्चियन के आगे आउट। सिक्सर्स के बल्लेबाज देखते हैं। राशिद खान ने दो बार आउट किया जॉश फिलिपे को, ठीक है, और किसी ने ज़्यादा तंग नहीं किया। सिडल ने एक बार विंस को, दो बार राशिद को, कर्टिस पैटरसन राशिद के आगे भी, सबके आगे लगभग नॉर्मल है, ठीक है। तो ये एक मैचअप वाइज देखोगे तो he is a good player Kurtis Patterson, technically sound है, जिसको नहीं पता ऑस्ट्रेलिया के लिए he also has a hundred. In fact इतने बढ़िया खेल रहे थे फिर भी इनको ड्रॉप कर दिया गया क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में उस time four three four down के बहुत ऑप्शन थे। डैन ह्यूज खासा तंग रहे हैं राशिद खान से। आपको याद होगा मैंने आपको बोला था ये one two down two down आते हैं तो इनका जितना नीचे आएंगे ना इनकी पोटेंशियल कम हो जाती है क्योंकि ये टेक्निकली साउंड प्लेयर हैं जो पावर प्ले में बढ़िया बल्लेबाजी करके देंगे, विकेट इजीली नहीं देंगे। हेनरी कीज राशिद खान के आगे दो बार आउट, सिडल के आगे एक बार, जॉर्डन सिल्क राशिद पे तीन बार, वैसागर पे एक बार। एक नाम कॉमन आपको दिख रहा है दोस्तों राशिद खान, आपको हर विकेट में राशिद खान देखने को मिलेगा लगभग यहाँ पे सोन अबॉट को छोड़ के, हेडन कर को भी छोड़ के, ठीक है। ऑलमोस्ट हर जगह राशिद खान का नाम देखने को मिलेगा। अब आप यहाँ देखो तो सिडल सेकंड मोस्ट कॉमन है, तो सिडल और राशिद मैं आपको रेकमेंड करूंगा एडिलेड के बॉलर्स। चलिए आगे टीम करने चलें दोस्तों। सबसे पहले तो बता दूं जिसने Exchange22 डाउनलोड नहीं करी भैया कर क्या रही हो। Exchange22 एक वंडरफुल एप्लीकेशन है, जितनी भी फैंटेसी एप्लीकेशन उठा के देख लो, मुझे सबसे रिलायबल और सबसे ट्रस्टवर्दी लगती है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, यूज़र की केयर बहुत इमेंस है इनको, ये मुझे सबसे अच्छी बात लगती है। कोड आपका डाउनलोड का रहेगा फोरकास्ट, ऐसी कोई ना एप्लीकेशन है ही नहीं, तो आप जितनी भी लाइनअप वाली एप्लीकेशन बना लो, ग्यारह ही आपको प्लेयर बनाने, इसका इलेवन, उसका इलेवन, मेरा इलेवन, आपका इलेवन, बट ऐसी एप्लीकेशन नहीं आपको मिलेगी। तो ज़रूर डाउनलोड करो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Code:FORECAST से आपको क्या फ़ायदा होगा, पचास रुपये बोनस जो कि सबको मिल जाते हैं डाउनलोड करते ही। लेकिन अगर आपको के वाई सी करनी है, के वाई सी करते ही पचास रुपये आप फ्री पाओगे जो फुल्ली यूजेबल है। और यहाँ लीडर बोर्ड भी बहुत तगड़ा है, अगर आप लीडर बोर्ड का इनाम देखो, ये आपको bbl के रिवॉर्ड देखने को मिल रहे हैं, कार, बाइक, फ़ोन, मैकबुक, तो बहुत तगड़े तगड़े प्राइजेज हैं। इवन लोअर रैंक पे मान लो आपकी हंड्रेड रैंक आती है, उस पर भी आप हज़ार रुपये तो ले जाओगे। साठ रैंक आती है पाँच हज़ार, चालीस आती है पचहत्तर सौ, पच्चीस आती है दस हज़ार। यहाँ बाई सेल पिक्स देख लेते हैं। सबसे पहले जो आप पास विकल्प दिख रहे हैं उनमें, तो यहाँ पे मुझे जो अच्छी ऑप्शंस दिख रही है, हेडन कर थर्टी टू में मुझे एक अच्छा ऑप्शन लगे। हेडन करके मैंने चार शेयर निकाले, कल कुल्टर नाइल के निकाले थे, आपको याद होगा, और काफ़ी काम करके गए वो। बाकी यहाँ पे अब हम नीचे आए, अगर जेक वेदरेल्ड पे थर्टी थ्री रिटर्न है, मैथ्यू शॉर्ट फोर्टी टू है रेट इनका। बस इसके अलावा मैं कोई खास पिक अभी नहीं कर रहा हूँ, फिलहाल मैं यही पिक रख रहा हूँ। अच्छा, सीरीज़ वाइज इसको नहीं पता, टॉप राइट कॉर्नर पे जाके ट्रेडिंग, ये ऑप्शन आपका सीरीज़ वाइज के अभी बाकी हैं, इनमें से आप किसको ले सकते हो किसको नहीं आप डिसाइड कर सकते हो। ये फुल सीरीज़ के काउंट होंगे। ये लगभग सोलह मैचेस के हिसाब से आपको रिटर्न दिया हुआ है। पीयूष भाई चौदह मैचेस ही तो है लीग में, आगे भैया इसमें सोलह मैचेस के हिसाब से आपको रिटर्न है। अगर आपको लगता है कि यार ये प्लेयर चौदह ही खेलेगा तो दो मैचेस की कंपनसेशन आपको मिल जाएगी, मान लो लीग स्टेज में वो बाहर हो गए तो। कंपनसेशन निकालने का डायरेक्ट फॉर्मूला बताओ, बाई सेल को ऐड करो, divide by not so sure but जितना मुझे याद है थर्टी टू था, डिवाइड बाय थर्टी टू किया, आपका एक मैच का कंपनसेशन आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हेडन करे एक मुझे अच्छा विकल्प दिख रहे हैं, लेकिन भैया अभी इनका ऑर्डर श्योर नहीं है, फिर भी मैं एक दो शेयर निकाल रहा हूँ, ज़्यादा मत लेना क्योंकि लास्ट टाइम कुछ मैचेस में ओपनिंग आए थे, इस बार वो शायद ना हो। रसल केवल चार मैचेस के लिए ही है, तो ज़्यादा बात करने की ज़रूरत लग नहीं रही मुझे, ठीक है। बाकी मैट रेनशो का रेट हाई है, वरना मुझे प्लेयर बढ़िया लगते हैं। यहाँ पे जो बाकी के विकल्प हैं, केन रिचर्डसन बढ़िया ऑप्शन है, बट वही बात है रेट अच्छा खासा दिया हुआ है। तो यही बात है, रेट इस बार एक्चुअली काफ़ी लोगों के हाई है, तो आप सेल पे ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हो। गप्टिल सात मैचेस के लिए आने वाले हैं, ट्रस्टेबल प्लेयर तो नहीं है, तो थोड़ा सा सेल कर सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही करेंगे। एरन फिंच है, काफ़ी मैचेस के लिए उपलब्ध है जितना मुझे ध्यान है, पूरे मैचेस के लिए उपलब्ध होने चाहिए। एरन फिंच का रेट एक बार ही देखें अगर हम, पाँच सौ है। अच्छा, मैंने अकील हुसैन के भी चार शेयर ऑलरेडी लिए हुए हैं। जोनाथन वेल्स एक्चुअली एक कंसिस्टेंट खिलाड़ी हैं, लेकिन सोलह मैच में क्या आप इनसे चार सौ रन देख रहे हो, ये एक सवाल है, क्योंकि चार सौ रन देख रहे हो, पाँच चार पाँच कैच हो गए, थोड़े से इनके फिफ्टी हो गई एक दो बारी, उसके पॉइंट, थोड़े से कैचेस हो गए, वही कुछ ऐड होके बन जाएंगे पॉइंट। लेकिन क्या 400 रन देख रहे हो 16 मैचेस में? पीयूष भाई अगर 14 ही मैचेस खेले तो आप 350 रन देख रहे हो क्या? ये सवाल अगर आपका हाँ होता है तो आप इनको ले सकते हो, ठीक है। बाकी मैं और किसी प्लेयर पे ज़्यादा सजेस्ट नहीं कर रहा। दोस्तों जब आप टीम सेलेक्ट करने आओगे विकेट कीपिंग सेक्शन में Alex Carey, Harry Nielsen, Josh Philippe पाओगे। वन साइडेड चॉइस है क्योंकि एलेक्स कैरी खेल नहीं रहे, हैरी नियल्सन लोअर ऑर्डर में आने की उम्मीद है, तो सीधा सीधा जॉश फिलिपे एक ऑप्शन है। और मैं बता दूं अगर ये दोनों ओपनिंग कर भी जाते हैं तो भी पहली चॉइस जॉश फिलिपे ही रहनी चाहिए क्योंकि ये ज़्यादा बेहतर प्लेयर हैं, सिडनी के लिए पिछले एक दो साल में अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। बल्लेबाजी के जो विकल्प आए हैं उसमें Chris Lynn, Moises Henriques, James Vince, ये तीनों सबसे ज़्यादा सिलेक्टेड है। और मैं आपको बता दूं ये तीनों ही सबसे ज़्यादा रिलायबल प्लेयर्स है। हेनरिकीज लास्ट टाइम सिडनी के हाईएस्ट स्कोरर है, क्रिस लिन बहुत अटैकिंग प्लेयर है, बिग बैश में बहुत तगड़ा खेलते हैं। जेम्स विंस मुझे लगता है लास्ट ईयर इनका अच्छा नहीं रहा, बट स्टिल I think कि सिक्सर्स के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, तो ये तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन बात करें वेदराल्ड की, ये लास्ट ईयर ख़राब खेले तो एडिलेड ख़राब खेली, सेकेंड लास्ट ईयर ये बढ़िया खेले थे, उससे पिछले ईयर भी ये बढ़िया खेले थे। वेदराल्ड को आप ले सकते हो, डोमेस्टिक परफॉर्मेंसेस भी ठीक रही हैं। कर्टिस पैटरसन कंसिस्टेंट प्लेयर है, लास्ट ईयर तीन चार, इनको ना पहले टेस्ट मैचेस का प्लेयर माना जाता था, स्कॉर्चर्स की टीम में आए थे। ये ऑरेंज टी शर्ट आपको दिख रही है, ये स्कॉर्चर्स की ही है, लेकिन अब सिक्सर्स की टीम में आ गए, कंसिस्टेंट परफॉर्मेंसेस देते हैं, विकेट इजीली नहीं देते। न्यू साउथ वेल्स को कप्तानी भी कर रहे हैं डोमेस्टिक मैचेस में, ठीक है। सो कर्टिस पैटरसन एक ऑप्शन है, वेदरल्ड एक ऑप्शन है, लेकिन स्टीव स्मिथ अभी नहीं खेलेंगे। डैन ह्यूज डोमेस्टिक लेवल पे परफॉर्मेंस अच्छा है, मैंने टी ट्वेंटी में बता दिया, मैं ज़्यादा ट्रस्ट क्यों नहीं कर रहा। एडम होजे अगेन बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्लेयर है, और डैन ह्यूज का बताया पिछले तीन, पाँच मैच में तीन शतक हैं इनके ओडीडीज़ में। एडम होजे बहुत अच्छे प्लेयर हैं, मिडल ऑर्डर में आते हैं, स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं, स्ट्राइक रोटेशन में बिलीव रखते हैं, एक आधी ऑड बाउंड्रीज, यही तीस चालीस गेंद में पचास साठ की इनिंग्स बन जाती है, और यही इनको यहाँ पे वर्ल्ड लीग्स में प्रचलित कर रहा है। बहुत ज़्यादा अच्छा खेले हैं ये इंग्लिश टी ट्वेंटी लीग्स में। Jordan Silk one of the best fielders, लेकिन आते थ्री डाउन पे, रियान गिब्सन फिनिशर है, नीचे आते हैं, प्लस अभी आई डोंट थिंक स्क्वाड में है। एडवर्ड्स ओपनर है, बट यहाँ पे मुझे जगह नहीं दिख रही टीम में। कैली और हेनरी हंट भी अच्छे प्लेयर है, बट नीचे आते हैं, तो इनको लेने का मुझे मतलब नहीं दिख रहा। इनमें से कोई हो सकता है वन डाउन भी प्रमोट हो जाए, बट क्योंकि लिन ऑलरेडी इस बार ही आ चुके हैं स्ट्राइकर्स में, वो चांसेस कम है। सो बेसिकली जो टॉप फाइव है इनमें से आप तीन भी ले सकते हो या चाहो तो चार भी ले सकते हो। मेरे मन में एक चीज़ बहुत है कि हेनरिकीज की जगह कर्टिस पैटरसन को कर लूँ तो ये गेम टाइम डिसीजन रहेगा। अगर मुझे ऐसा लगता है कि यार कर्टिस पैटरसन ही नंबर थ्री आएंगे, हेनरिकीज फोर आएंगे, फिर उस केस में मैं ये चेंज कर सकता हूँ, लेकिन लिन और विंस को मैं नहीं छोड़ने वाला। ये भी हो सकता है कि मैं एक एडिशनल बैट्समैन ले लूँ किसी आगे के प्लेयर को ड्रॉप करके। ऑलराउंडर्स में ट्रेविस हेड अभी नहीं खेलेंगे, तो जिनका हेड सही है वो बिल्कुल इनको नहीं लेंगे, ठीक है। मैथ्यू शॉर्ट, नाम शॉर्ट लेकिन इनके शॉर्ट एक्चुअली लंबे हैं, ठीक है। सो मैथ्यू शॉर्ट को मैं सबसे पहले ऑलराउंडर में सिलेक्ट करूँ क्योंकि ये आपको बहुत अच्छी ओपनिंग पे पारी दे सकते हैं। कंसिस्टेंट नहीं है बट तेज़ खेले जाएंगे, अटैकिंग इनकी नेचर है, तेज़ ही खेलेंगे और लंबे भी हैं, हाइट भी लंबी है, सिर्फ नाम शॉर्ट है। लेकिन भैया ये स्पिन बॉलिंग भी दे देते हैं कुछ, जो आपको एक कह सकते हो कि फैक्टर देखने को मिल जाता है ऑलराउंड स्किल्स हमेशा फैंटेसी में। तो मैंने मैथ्यू शॉर्ट को ज़रूर टीम में रखा है। इनफैक्ट इन्होंने लास्ट ईयर थिंक कैचेस भी बहुत लिए थे, ठीक है।
इसके अलावा जो मेरे को ऑप्शन दिख रही है सोनाबॉट। सोनाबॉट क्यों? क्योंकि इनके मैचअप्स में बहुत नाम थे, दो तीन विकेट ले जाते हैं, स्टार्ट में एक दो ओवर करते हैं, एक आधा ओवर डेथ में भी डाल सकते हैं। जनरली देखोगे बहुत रिलायबल प्लेयर हैं, साथ में विकेट्स के अलावा ये आपको कैचिंग पोजीशंस पे भी दिखते हैं एंड इवन रन्स भी कर लेते हैं ज़रूरत पड़ी तो। फोर से फाइव डाउन आते थे इस करियर की शुरुआत में, अब वो फाइव से सिक्स डाउन हो गया है, बट स्टिल इंपॉर्टेंट, ठीक है। डैन क्रिश्चियन का नाम काम दोनों बोलता है, बट इनका कहना ये प्रॉब्लम है कि कितने ओवर करेंगे, क्योंकि कुछ सीजन्स में इन्होंने बिल्कुल कम ओवर किए, कुछ सीजन्स में टीम की रिक्वायरमेंट थी तो इन्होंने पूरे ओवर भी किए। अगर वो पूरे ओवर वाले क्रिश्चियन आ जाए नंबर वन पिक है, लेकिन अगर क्रिश्चियन ओवर नहीं करेंगे तो इनका इतना लेट ऑर्डर है फोर से फाइव डाउन कि इनको मिलते ही कितने ओवर हैं, छः सात ओवर। मैं ये नहीं कह रहा पचास नहीं कर सकते, कर सकते हैं, बहुत बार किए हैं इन्होंने एंड में आके, मुझे ग्रैंड लीग जिताई है मुझे याद है, बट बात फिर वही आ जाती है कि स्मॉल लीग में अभी नहीं जगह बन रही, ठीक है। Hayden Kerr last time Sydney Sixers के top wicket taker, I think सोलह में पच्चीस विकेट। इसके अलावा he had a great innings at top of the order, player बहुत सॉलिड है क्योंकि टॉप ऑर्डर में आ सकते हैं, इनकी क्षमता और अच्छी है। रिसेंटली uh, इनको इंग्लिश टी ट्वेंटी में I am not so sure, शायद डर्बी शायर और डरहम में से किसी एक टीम ने साइन किया था, वहाँ पे ये वन डाउन पे आ रहे थे। अब क्योंकि ऑलरेडी सिक्सर्स की टीम में टॉप ऑर्डर इतना हैवी है, जॉश फिलिपे हैं, जेम्स विंस हैं, मोइजेस हेनरिकीज हैं, कर्टिस पैटरसन, डैन ह्यूज, उनमें से किसी को बाहर बिठाएंगे तो भाई हेडन कर कहाँ टॉप ऑर्डर में आएंगे। ये एक रीज़न बन रहा है कि हेडन कर को एज फिनिशर देखो और एज बॉलर देखो मेन, ठीक है। कॉलिन डी ग्रैंडहोम टी ट्वेंटी में वर्ल्ड रिनोन्ड प्लेयर रहे हैं, बहुत अच्छे हिटर हैं, हार्ड हिटिंग करना जानते हैं, बड़े शॉट्स लगाने जानते हैं। काफ़ी टाइम से नहीं खेले, टेस्ट फॉर्मेट खेले थे कुछ न्यूजीलैंड में ये four day five day matches. इसके अलावा थोड़ी सी मीडियम पेस बॉलिंग करते हैं। हेनरी थॉर्नटन बढ़िया फास्ट बॉलर है, विकेट्स निकाल लेते हैं, इसको ऑलराउंडर सेक्शन में दिया जरूर हुआ है, लेकिन मेजरली एज बॉलर देखना जो थोड़ी बल्लेबाजी का सपोर्ट दे सकता है। Similarly Ben Manenti spin bowler है, लेकिन थोड़ा सा बल्लेबाजी से सपोर्ट दे सकते हैं, ये डेंजरस प्लेयर है, विकेट ले जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो बॉलिंग पे मैं आता हूँ जहाँ राशिद और सिडल लास्ट टाइम के या स्ट्राइकर्स के दोनों मेन विकेट टेकर थे। राशिद का तो नाम काम दोनों बोलता है, सिडल इनके लिए वेटरन प्लेयर, बहुत अच्छी विकेट्स निकाली थी लास्ट ईयर इन्होंने। जैक्सन बर्ड, जैक्सन पंछी, ठीक है, जैक्सन बर्ड टेस्ट मैचेस में बहुत बढ़िया करे हैं। इस फॉर्मेट में आपको तीन ओवर ये ना सेकेंड फोर्थ सिक्स्थ ओवर ऐसे ही कर देंगे, ये डेथ के लिए नहीं ज़्यादा बचाए जाते, लेकिन ये विकेट टेकर है, एज लगवा के कैच करना, थोड़े ऐसे टाइप के। और इनके सामने होंगे मैथ्यू शॉर्ट, शॉट लगाने के लिए, तो मैथ्यू शॉर्ट आउट भी हो सकते हैं, बट मैं अभी जैक्सन बर्ड को नहीं ले रहा। मैं जा रहा हूँ बेन डोआर्शियस के ऊपर, जो कि डेथ बॉलर है मोस्ट लाइकली सिडनी सिक्सर्स की तरफ से। मैंने ऑलरेडी स्ट्राइकर्स के राशिद और सिडल को लिया, सिक्सर्स के कर को, अबॉट को और डोआर्शियस को। तो मेरे पास पांच बॉलर आ गए हैं, तीनों जो मेन बॉलर है फास्ट सिक्सर्स के और स्ट्राइकर्स के भी दो मेन बॉलर। एक प्लेयर की जगह बच रही है, स्टीवन ओकीफ है एक option, spin bowler wicket taker है। लेकिन इसके अलावा अगर आपको ऑलराउंड ऑप्शन चाहिए, ऑलराउंड है। आपको नवीद चाहिए तो स्पिन बॉलर सिक्सर्स के एक और हैं, या फिर जॉश कैन भी एक्चुअली स्क्वाड में, ये भी खराब प्लेयर नहीं है, ध्यान रखना अगर खेल जाए तो, ठीक है। रिसेंटली इनका रिकॉर्ड बढ़िया है, बट मैं यहाँ पे अभी क्योंकि जॉर्डन अवेलेबल नहीं है, वेस आगर का जिक्र भी कर देता हूँ एक बार, क्योंकि एश्टन आगर के भाई हैं जो ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलते हैं, तेज़ गेंदबाज है ये, एश्टन आगर स्पिनर है, ये तेज़ है।
लास्ट सीजन अच्छा नहीं गया, सेकंड लास्ट सीजन में he was one of the top wicket takers, ध्यान रखना, केवल पिछला सीजन नहीं देख सकते, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास खुला एक विकल्प है, एनी प्लेयर वी वांट, और ये हमारा प्लेयर डिसाइड होगा टीम टाइम पे। कर्टिस जब हमारा टॉस हो जाएगा, कर्टिस पैटरसन, वेदराल्ड दो ऑप्शन, ग्रैंडहोम, ठीक है, तीसरे ऑप्शन, और चौथे ऑप्शन जो आ रहे हैं वेस आगर। ये बेसिकली मैं ऑप्शन सोच रहा हूँ। फिलहाल मैं सेव किया हूँ कॉलिन डी ग्रैंडहोम को लेके, बट यहाँ पे चेंज मैं कर सकता हूँ। मैं फिर से बता दूँ, आई कैन चेंज. अब मैं सीवीसी की बात करता हूँ। कल मेरी वीडियो वाली टीम रखी थी मैंने, लेकिन मैं आज चेंज करने की सोच रहा हूँ क्योंकि ये ऑप्शन अभी डिपेंड करेगा मेरा लाइनअप पे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के जो विकल्प है, एक राशिद खान हमेशा विकल्प रहेगा, मैथ्यू शॉर्ट अच्छे विकल्प है, हेडन कर एक अच्छे विकल्प है, ये तीन तो विकल्प है ही। बल्लेबाजी से कोई चाहे तो जॉश फिलिप, जेम्स विंस भी विकल्प हैं। मैंने अपनी कप्तानी अभी किसको दी है? मैंने अपनी कप्तानी अभी दी है राशिद खान को, वाइस कैप्टनसी मैंने दी है मैथ्यू शॉर्ट को। आप पास हेडन कर का भी ऑप्शन है, आप उनको भी कर सकते हो। मैंने कप्तानी राशिद, वाइस कैप्टनसी शॉर्ट को दिया। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपकी हेल्प हो पाएगी। अगर आपको लगता है कुछ हेल्प हुआ तो लाइक सपोर्ट ज़रूर करो और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जुड़ जाओ।